क्या आए कि अजर्ण वेलकम तो मैं चैनल आरके निटिंग क्रियेशन देखे फ्रेंड आज मांक के लिए एक और नहाज डिजाइन ले कि आये हूं देखे फ्रेंड इस डिजाइन इक आप लेडिज कार्डीकन में लेडिज जाकेट में जेंट स्वेटर में जेंट फुल लेटर में blanket में किसी में भी आप डालिए उसी में ये डिजाइन बहुत ही सुंदर बनके आएगा देखे फ्रेंस इस डिजाइन को बनाने के लिए हम 14 की multiple में फंदे लेंगे और 9 फंदे हम एक्स्ट्रा लेंगे तो तब भी हम फंदे डालेंगे तो 14 की multiple में डालते हुए और नो फंदे पलस कर लेंगे तो हमारे डिजाइन सईसी सेट हो जाएगा देखे फ्रेंड्स ये हमारा 14 फंदों में डलके इतना डिजाइन कम्पिल्ट होता है साथ फंदे हम डिजाइन को डिजैस्ट करने के लिए लेते हैं और दो फंदे एजटीज फंदे हैं साथ फंदों में हमारा ये डीजाइन बनता है तो चलिए फ्रेंट अब हमेश्स डीजाइन को बनाना शुरू करते हैं तो देखें फ्रेंट जैसे यह यहां पे यह हमारा इतना डीजाइन बारा सलायों में बनके कंप्लीट होगा यह एक डिजाइन है, हमारा यह चार सलायों में बनता है, चार में ही चार में है, तो हमारा बारा सलायों में यह इतना डिजाइन बनके आएगा, और बारा में आगेगा, तो अब जो जैसे हमने यहां से फर्स्ट रो स्टार्ट की थी, वैसे ही अब हम यहां से करेंगे, तो ध दो, तीन, चार, पांच, छे, और साथ, एक फंदा एजटी, साथ फंदे उल्टे, अब हम यहाँ पर डिजैन डालेंगे, जैसे यह बीच में डला हुआ है, तो धागा पीछे करेंगे, और दो फंदे सीधे, दो, अब यह तीसरा फंदा जो आगे वाला, इस फंदे की एक से तीन बनाएंगे, एक फंदा इसको लूज रखेंगे, फिर पीछे की साइड से दूसरा फंदा सीधा बनाएंगे, फिर आगे की साइड से फिर तीसरा फंदा सीधा बनाएंगे, इन तीनों फंदों को लूज रखेंगे, अब इस फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे, इसको बन बनाएंगे नहीं फिर स्य इस फनदे के तीन फंदे बनाएंगे एक बो ठीन धेन फंदे एक से एसप Tillे बन गए अब फिर से दौफंदे सीधे एक और दो फिर धावा आगे करेंगे और साथ फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच छे और साथ फिर धावा पीछे करेंगे और दो फंदे सीधे एक और दो अब जो ये फंदा है इसके एक से तीन बनाएंगे एक लूज रखेंगे इसको फिर से बनाएंगे सीधा फंदा दो फिर से बनाएंगे तीन अब इस फंदे को उतार लेंगे ऐसे ही सिलिप करेंगे बनाएंगे नहीं इस फंदे के फिर से एक से तीन एक और दो तीन अब धागा आगे करेंगे और फिर से साथ फंदे दाला पीछे करेंगे सुरी दो फंदें सीधे एक और दो दो फंदें सीधे एक और दो फिर दाला आगे करेंगे और ये साथ फंदे एक और दो फिर एक exist का согласire हमारे आठट फंद यहाँ पर उल्टे बन जाएंगे को आजे आप देखेश अब देखे फ्रैंट यहांसे हमारा डिय्जायन यहांसी है एक से साथ फंद हमारे उल्टे साथ फंदों कि में हमारा फिर्टिजायन बनके तो यहां हमारा ये जोथा फंद दों में र याउनट्र लेगा साथ उन्ऻए में जिदेडा आफ तो हुआंगा एक साइक साइड में सेकंड रो पे सेकंड रो को फिर ध्यान से देखें का फ्रेंट्स ये फंदा उल्टा ये भी उल्टा दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस और ये ग्यारा आठ फंदे हमारे ये थे और दो फंदे ये दस दस फंदे बनेंगे सोरी उल्टे और अब ये तीन फंदे जो इनको ऐसे ही सिलिप कर लेंगे अब जो यह बगार बुना फंदा था सेधी तरप से अब इसको बना देंगे उल्टा अब फिर ये तीन फंदे ऐसे ही बगार बुने लेंगे फिर से ये फंदे उल्टे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ग्यारा ये हमारी हाँ पे ग्यारा फंदे, साथ फंदे ये उल्टे थे दो साइड के सीधे दो इस साइड के तो ग्यारा फंदे टोटल हमारे उल्टे बन गई अब ये तीन फंदे ऐसे ही सिलिप करेंगे फिर इस बीच वाले फंदे को बनाएंगे फिर से इन तीन फंदो को सिलिप करेंगे फिर आगे के फंदे फिर ऐसे ही उल्टे बना देंगे सभी फंदे यह हमारी second row बनके complete हुई अब आएंगे हम सीधी तरफ सीधी तरफ से फिर से ऐसे ही करेंगे यह 8 फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, और आठ दागा पीछे करेंगे अब जो यह दो फंदे सीधी है इन फंदो को यहां अंदर लेके आना जो यह एक से तीन बने थी इसको भार लेके आना तो इन तीन को ऐसे निडल पे लेंगे और इन दो को निकाल देंगे फिर इन दो फंदो को वापिस निडल पे लेंगे और आगे इन तीन फंदो को डाल लेंगे ऐसे और इन तीन फंदो को पिछे की साइड से तीन का एक सीधा बना देंगे ऐसे फिर इन दो फंदो को बनाएंगे तो यहां पे हमारे फंदे चेंज हो गई जो एक से तीन अंदर थे वो बाहर की तरफ आ गई और जो बाहर वाले दो फंदे थे वो अंदर की तरफ आ गई तो अब यह बगैर बुना फंदा है जो इसको बगैर बुना लेंगे अब ये दो फंदे हैं से इस निडल पर डालेंगे अंदर की तरफ करेंगे और ये तीन फंदे हैं इनको बाहर की तरफ करेंगे ऐसे अब इन दो फंदे हैं जो इनको सीधा बनाएंगे एक एक करते हुए अब जो ये तीन फंदे हैं इनको पिछे की साइड से यहां से इसको सीधा बना देंगे ऐसे फिर धागा आगे करेंगे और ये साथ फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ अब फिर ये दो फंदे हैं इनको अंदर करेंगे, तीन को बाहर करेंगे जो ये एक से तीन बने थी तो इनको ऐसे निकालेंगे निडल से और इस पर वापिस ऐसे डाल लेंगे और ये तीन फंदो में फिर सी निडल डालेंगे ऐसे और इनको पिछे की साइड से ऐसे सीधा बुन देंगे तीन का एक फिर से इन दो फंदों को सीधा बनाएंगे अब जो ये बीचे फंदा इसको भी ऐसे ही लेंगे अब ये दो फंदे अंदर की तरफ करेंगे और ये तीन बाहर की तरफ करेंगे ऐसे तो पहले हम इन दो सीधे फंदों को बनाएंगे एक दो अब जो ये तीन है इन तीन का एक पिछे की साइड से बना देंगे एक फंदा सीधा अब फिर धाग आगे करेंगे और एक फंदा ये फंदें जितने ये सभी उल्टे बनते जाएंगे ये हमारी फूर्थ रो बनके कंप्लेट हुई है थरड रो है थरड रो बनके कंप्लेट हुई देखे फ्रेंट्स डिजाइन भी नजराने लगा आप आएंगे हम फूर्थ रो पे फूर्थ रो पे देखे फ्रेंट्स पूरी सलाई हमारी ये उल्टी बनती जाएगे जो ये बीच में बगैर बना फंदा है इसको बनटा बनाएंगे और सभी फंदों को बना के इसको कंप्लेट कर लेंगे तब आगई हम सेधी तरफ फिफ्ट रोपे यह हमारी सेधी तरफ से पांचमी सलाई है इस पांचमी सलाई को हम पहली सलाई की तरह ही है रिपीट करेंगे आठ फंदे उल्टे दो, चार, छे, साथ और आठ फिर धागा पीछी करेंगे दो फंदे सीधे एक, दो, इसे एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे एक, दो, तीन बीच के फंदे को ऐसे ही सलिप करेंगे इसके फिर तीन फंदे बनाएंगे अगले फंदे के दो, तीन फिर से दो फंदे सीधे एक, दो फिर धागा आगे करेंगे आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, और साथ, साथ फंदे ये उल्टे बन जाएंगे, दागा पीछे करेंगे, और फिर दो फंदे सीधे, एक, दो, ये फंदा है जो इसका एक से तीन बनाएंगे, इसको ऐसे ही सिलिप करेंगे, फिर इस फंदे के एक से तीन बनाएंगे, फिर दो फंदे सीधे, फिर दागा आगे करेंगे, और आठ फंदे, साथ डिजाइन के आठ फंदा हमारा एज टिच है, इसे ही बनते जाएंगे, अब आएंगे हम बैक साइड में, चटी रो पे, चटी रो को फिर ऐसे ही करेंगे, जैसे हमने सेकिंड रो के थी, इनको उल्टा बनाते जाएंगे, ऐसे उल्टा बना लेगे, यह हमारे 2, 4, 6, 8, 9, 10 पंदे हमारे उल्टे बन गए, यह तीन को स्लिप करेंगे, बीच वाले को फिर बना लेगे, इन तीन को फिर स्लिप करेंगे, और फिर इनको बना लेगे, ऐसे ही करते हुए, जो एक से तीन है, इनको स्लिप करेंगे, बीच वाले फंदे को सभी को उल्टा बना के पूरा करेंगे, अब आगे हम सीधे तरफ सात्मे सलाई में, इस सात्मे सलाई को फिर से ऐसे ही बनाएंगे, जैसे हमने तीसरी सलाई बनाई थे, आठ पंदे उल्टे, एक एज़ टीच, सात पंदे हमारे उल्टे, अब धागा पीछे करेंगे अब फिर वैसे इस फंदों को change करेंगे तीन फंदे जो इनको बहर ले आएंगे दो को अंदर कर लेंगे और इसको पिछे की साइड से सीधा बना देंगे ऐसे फिर दो फंदे सीधे अब यह बीच का इसको slip करेंगे और ये पिछे के दो फंदे आगे लिए आएंगे और तीन फंदों को बहार ले जाएंगे ऐसे है अब इन दो फंदों को सीधा बुन देंगे और इन तीन का एक पिछे की साइड से सीधा फंदा बना देंगे अब दागा आगे करेंगे फिर से आठ फंदे, साथ फंदे सूरी बीच में उल्टे एक दो, तीन, चार, पांच, छे और साथ दागा पिछे करेंगे अब फिर इनको भी ऐसे ही करेंगे इनको बहार ले आएंगे इनको अंदर कर लेंगे झाल के और इनका तीन का एक पिछे की साइड से सिधा बना देंगे फिर से दो फंदें सीधे आप इस फंदें को श्लिप करेंगे अब फिर ये दो फंदें अंदर करेंगे और तीन फंदें जो एक से तिन इनको बाहर की तरफ करेंगे और ये दो फंदे से दे इन तीन का एक पीछे की साइड से ऐसे बनाएंगे अब फिर अपनी तरफ करेंगे और आठ फंदे उल्टे तेन चार पाच छे और साथ आठ ये हमारी अपनी साथ मिसलाई थे अब आगए हम आठ मिसलाई को पूरी को उल्टा बना के अब आगए हम सीधी तरफ है ग्यार मिसलाई पर ये आठ फंदे उल्टे दागा पीछे करेंगे तीछे दो फंदे सीधे फिर दागा पीछे रखेंगे इस फंदे से तीन फंदे बनाएंगे एक आगए से एक पीछे से एक फिर आगए से इस फंदे को ऐसे ही स्लिप करेंगे इसके फिर एक से तेन फंदे बनाएंगे फिर दो फंदे सीधे फिर आठ फंदे उल्टे दागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे फिर इस फंदे से एक से तीन फंदे बनाएंगे इसको सलिप करेंगे इसके एक से तीन बनाएंगे फिर दो फंदे सीधे फिर दागा आगे करेंगे आठ फंदे उल्टे अब आ गई हम बैक साइड में बैक साइड में फिर से सभी फंदे उल्टे बनाएंगे जो एक से तीन है इनको सलिप करेंगे और पूरी सलाई को उल्टा बनाके पूरा करेंगे अब आ गई हम सेदी तरफ अब फिर ये आठ फंदे उल्टे तेन चार पांच छे साथ और आठ दागा पिछे करेंगे अब ये तीन फंदे बहार की तरफ करेंगे और दो फंदे अंदर करेंगे इनको पिछे की साइड से बना देंगे और ये दो फंदे फिर सीध हैं बीच वाले फंदे को स्लिप करेंगे और पिछे से फिर ये दो फंदे ऐसे लेंगे और तेन को अंदर की तरफ करेंगे दो फंदे इन दो को सीधा बनाएंगे और जो ये तीन फंदे हैं तीन का एक पिछे के साइड से करेंगे फिर आठ फंदे उल्टे फिर ऐसे ही चेंज करेंगे ये हमारी ग्यारवी सलाई बनके कंप्लेट हुए अब आएंगे बारवी सलाई को बारवी सलाई को पूरी को उल्टा बनाएंगे इसमें कोई फंदा चेंज नहीं होगा सभी फंदे उल्टे बनते जाएंगे देखे फ्रेंट्स अब हमारी 12 सलाईयां बनके complete हुए यह जो इतना डिजाइन हमारा ही 12 सलाईयों में बनके आता है अब जैसे हमने यह डिजाइन डला था अब वे ओ यहां पे डलेगा तो एक फंदा एच स्टिच लेके फिर दो सीधे फिर एक सीधीन यहां पे डिजाइन डल जाएगा इन्ही 12 सलाईयों को आप रिपीट करते है जाईएगा और बहुत प्यारा सा डिजाइन बनके आएगा और बनाना तो बहुत यह आसान है देखी फ्रेंड्स अगर आपको मेरा डिजाइन पसंद आए और मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा थेंक्यू